तो भुट्टे तो आपने कई बार भून कर खाए होंगे। इस तरीके से भुट्टे भून कर खा लेंगे तो ठेले के भुट्टे खाने भूल जाएंगे। बिना कोई कुकर के, बिना अंगीठी, बिना रेत के ये भुट्टे भूनना बड़ा ही आसान है। तो चलिए भूनना शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने देखिए बिल्कुल ताज़े भुट्टे लिए हैं। तो यहाँ चार भुट्टे ले लिए हैं। तो इन सभी को मैं छील लूँगी। तो देखना है कि नाखून लगाकर आप देख लेंगे तो बिल्कुल दूध जैसा निकलता है। तो उस तरीके से आप भुट्टों को ख़रीदा करें। ये बहुत ही टेस्टी इस तरीके के भुट्टे भुनकर रेडी होते हैं, बहुत ही टेस्टी भी लगते हैं। तो अब इनको भुट्टों को मुझे कर लेना है साफ़, इसके बाल वगैरह हैं पूरे साफ़ कर लेंगे। और जो ये देखिए यहाँ पे ज़्यादा दाने नहीं होते तो उस पार्ट को मैं हटा दूँगी। तो अच्छे से इनको क्लीन कर लेना है। तो आपको जिस हिसाब से जितने भुट्टे भूनने उतने ले सकते हैं। तो मैं इन सबको साफ़ कर ले रही हूँ। तो भुट्टे बारिश का मौसम और भुट्टे का सीज़न चल रहा है तो बड़े ही टेस्टी लगते हैं। भुट्टे भुने भुनाए मिल जाएं तो मज़ा ही कुछ अलग है। तो इस तरीके से भुट्टे कोई भी बड़ा बच्चा कोई भी भून सकता, बड़ा आसान है। तो मैंने सारे भुट्टों को देखिए साफ़ कर लिया। अब भुट्टों को मुझे तोड़ लेना है। तो ये देखिए मुझे रैप करना है इन भुट्टों को फॉइल पेपर में। तो इस तरीके से मैंने इनको तोड़ लिया है। तो मैं यहाँ दो भुट्टों को भूनूंगी तो मैंने उनको आधा आधा कर दिया है। इस तरीके से देखिए चार टुकड़े हो गए हैं। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा भून सकते हैं। तो अब मुझे बनाना है मसाला। तो मैंने यहाँ कटोरी ले ली, तो ये ले लिया मैंने चाट मसाला और ले लिया मैंने यहाँ पर नमक ले लिया है और लाल मिर्च ले ली है और मैं डालूँगी इसमें थोड़ा सा धनिया मसाला डाल दिया है। तो इस तरीके से इसका चटपटा मसाला बनाएं और भुट्टों पर लगाएं, मज़ा ही आ जाता है। थोड़ा सा मैं इसमें आमचूर मसाला डाल दे रही हूँ। तो मसाले आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ डाल दिया मैंने एक चम्मच घी और इसकी जगह आप ऑयल भी ले सकते हैं, लेकिन इससे जो भुट्टे का टेस्ट है बहुत अच्छा आता है।
तो इस तरीके
तरीके से मैंने देखिए इसका जो मसाला है बना लिया। अब जो भुट्टों पे है उस पर लगा दूंगी अच्छे से। तो ये इससे जो भुट्टे भुनेंगे ना उसका मॉइस्चर मिलेगा तो अच्छे से भुट्टे भुनते हैं और एकदम बढ़िया सौंधे सौंधे लगते हैं खाने में। तो इसी तरीके से मैं इसको मसाले से अच्छे से ग्रीस कर ले रही हूँ। तो इस तरीके से सारे को लगा लेना है मसाले को सारे भुट्टों पर। तो सारे भुट्टे देखिए लग चुके हैं। इस तरीके से एक फॉइल पेपर ले लेना है। तो अब मुझे क्या करना है, एक भुट्टा लेना है और उसमें इस तरीके से भुट्टे को ऐसे ही रोल करते हुए ऐसे कर देना है। इस तरीके से देखिए जो इधर का जो पार्ट है उसको अच्छे से ऐसे दबा देंगे फॉइल पेपर से। तो इस तरीके से देखिए मैं दूसरा भी तैयार कर लूँगी। तो फॉइल पेपर पे ऐसे इनको अच्छे से लपेटना है जिससे कि जो भुट्टे हैं अच्छे से कवर हो जाएं और अच्छे से ये जो भुट्टा है अच्छे से भुन सके। तो इसी तरीके से मुझे सारे तैयार कर लेना है। तो इसी तरीके से मैंने सारे भुट्टों को रैप कर लिया फॉइल पेपर में। तो चलिए भूनते हैं। तो देखिए मैंने इधर कढ़ाई में नमक को डाल दिया है, एक से डेढ़ कटोरी इसमें नमक डाल देना और अच्छे से इसको गर्म कर लेना है। अब जो ये जो भुट्टे रैप किए थे ना, उनको एक एक करके आराम से इस नमक में रख देंगे और ये जो गरम नमक है इसके ऊपर डाल देंगे, जिससे ये गर्माहट मिलेगी और जल्दी से ये जो हमारे भुट्टे हैं जल्दी से भुनेंगे। तो इस तरीके से ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही जल्दी से झटपट से भुन जाते हैं।
और इसको मुझे ढक देना
अब गैस को कर देना है बिल्कुल लो और दो थाली से कवर करेंगे, एक से कवर कर देंगे, ऊपर से और कर देंगे, जिससे कि बिल्कुल एयर बाहर ना निकले और जल्दी से मेरे जो भुट्टे हैं बनकर रेडी हों।
है। अब इसके ऊपर से एक बिल्कुल से एयर ना जा पाए, इसे पकने देंगे, फिर इसे पलट देंगे। तो इसको पकने देते हैं, फिर इसको पलट देंगे बीच बीच में।
तो इसी तरीके से मैंने ढक दिया है और 10 मिनट के लिए बिल्कुल कम गैस पर इसको छोड़ देंगे और बीच में पलटना है।
इस तरीके से ये भुन जाएँगे, है ना ये।
तो यहाँ पर मैंने देखिए 10 मिनट, तो यहाँ 10 मिनट हो चुके हैं। तो देखिए कवर को हटा दे रही हूँ। अब सारे भुट्टों को मुझे पलटना है एक एक करके। तो और जो नमक है ऊपर से गरम ऐसे इधर उधर कर देंगे, जिससे कि ये जो भुट्टे हैं अच्छे से भुने। यही एक बार और करना है मुझे, पाँच मिनट के बाद इसको पलट देना है और कवर करके एक बार और पका लेना है। तो यहाँ मैंने एक बार पाँच मिनट के बाद और इनको पलट दिया था। तो ये देखिए उनका रेडी है। तो मैंने इसकी गैस को कर दिया बंद। अब इसको निकाल लेना है एक थाली में। तो आराम से एक चिमटा की सहायता से इनको निकाल लेना है। तो इसके फॉइल पेपर थोड़े गर्म होते हैं, तो इनको आराम से अभी खोलेंगे। तो इस तरीके से भुनकर रेडी हो जाते हैं झटपट से ये भुट्टे। और इस तरीके से भुने हुए भुट्टे जो होते हैं, जो थोड़े दांतों से प्रॉब्लम भी होती है, थोड़े कमज़ोर दांत होते हैं, तो वो भी बड़े आराम से इनको खा सकते हैं। तो एक बार ज़रूर इस तरीके से भूनना, इस तरीके से ढेरों भुट्टे भूनकर आप खा सकते हैं। कोई भी इसको बच्चा भी भून सकता है, बच्चा हो या बड़ा, आराम से इसको भून सकते हैं इस तरीके से। तो एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो मैंने इस त, इसको देखिए फॉइल पेपर से हटा लिया और ये देखिए यहाँ पे मैं निकाल ले रही हूँ। तो इसमें थोड़ा सा नमक एक्स्ट्रा ज़्यादा होता है तो इसको मैं साफ़ करे दे रही हूँ। अब मुझे लगाना है इसमें ये चटपटा बना हुआ मसाला, थोड़ा नींबू लिया है। तो अब जो भुट्टे का स्वाद है ना दो गुना हो जाएगा। तो जिस हिसाब से आपको जितना खट्टा चटपटा भुट्टा चाहिए उस हिसाब से बनाकर खा सकते हैं। तो मैं तो चली इसको खाने, तो आप इस तरीके से ज़रूर बनाना और भुट्टा खाकर एंजॉय करें। तो देखिए मैं एक आपको दाना दिखा रही हूँ, तो देखिए बिल्कुल अच्छे से ये देखिए स्टीम हो जाते हैं, भुन जाते हैं, ना इस तरीके से जलते हैं ना ओवर कुक होते हैं, बड़े ही बढ़िया भुनकर तैयार होते हैं।
तरीके से भी सर्व कर सकते हैं। ऐसे भुट्टों को
तो देखिए मैंने जो इसके जो भुट्टे के पत्ते होते हैं उनको देखिए मैंने इसमें ऐसे रैप कर दिए हैं।
तरीके से चूरमा रखकर।
तो इस तरीके से बिल्कुल ठेले स्टाइल इसको बना दिया है, तो और खाने में मज़ा आ जाएगा। तो इस तरीके से देखिए बिल्कुल परफेक्ट जो भुट्टा है भुनकर रेडी है। तो एक बार ज़रूर भूनें इस तरीके से, तो आराम से देखिए बिल्कुल बढ़िया भुट्टा भुनकर रेडी हुआ है। तो इस तरीके से ज़रूर भूनना। अगर इस तरीके से भुट्टा को भूनना पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर कर लेना। और चैनल पर नए हैं तो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।